अस्सलाम students, welcome to my channel. Pakistan navy में बतौर सीलर भर्ती होने का सुनहरी मौका। डिफरेंट ब्रांचेस में जॉब्स के अनाउंसमेंट की जा चुकी है और आज की वीडियो में आपको अप्लाई करने का मुकम्मल तरीका बताऊंगा कि आपने खुद के मोबाइल से, खुद के पीसी से, मेथड सेम ही है, आपने समझना है और इंशाल्लाह आपको मुकम्मल तौर पर समझाने की कोशिश करूंगा कि आप खुद का अप्लाई खुद कैसे कर सकते हो और इन आल ब्रांचेस का ही आपको पता बताऊंगा, चूँकि सबका मेथड सेम ही है, किसी एक का बताऊंगा इंशाल्लाह आप सभी से रिलेटेड जान लोगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। आपने आना है जी गूगल में, यहाँ जो आपने सर्च में लिखना है ज्वाइन पाक नेवी, आपने सर्च कर लेना है। आपके पास जो वेबसाइट आएगी join Pak navy W W W dot join Pak navy dot G O V dot P K, आपने इस पर क्लिक करना है, थोड़ा सा वेट करना है। आपके पास कुछ इस तरह से पाकिस्तान नेवी की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होके आएगी। आपने थोड़ा सा ऊपर जाना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलती है सीलर्स की। अगर आप मोबाइल पर होंगे, जैसे आप सीलर वाली ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करोगे, आपके पास टोटल पांच ऑप्शंस ओपन होके आएंगे, जिसमें फर्स्ट है व्यू एड, नंबर सेकंड पर view criteria, register now, registration slip और रिजल्ट। जिसमें व्यू एड से आप एडवर्टाइजमेंट देख सकते हो, व्यू क्राइटेरिया से आप क्राइटेरिया देख सकते हो, रजिस्टर नाउ से आप खुद की एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन स्लिप से आप खुद के रोल नंबर स्लिप डाउनलोड कर सकते हो और रिजल्ट से आप तब रिजल्ट अपना मालूम कर सकते हो जब आप टेस्ट दे के हो उसके बीस या पच्चीस दिन के बाद, या आप जब खुद का इंटरव्यू देख के आओगे उससे बीस या पच्चीस दिन के बाद खुद का रिजल्ट चेक कर सकते हो। तो आपने जो थर्ड ऑप्शन है रजिस्टर नाउ, आपने इस पर क्लिक करना है, थोड़ा सा वेट करना है। आपके पास कुछ इस तरह से रजिस्ट्रेशन फॉर्म आएगा, आपने ऊपर जाना है, सबसे पहले एडवर्टाइजमेंट पर क्लिक करना है। टू टाइप्स हैं, फर्स्ट है जनरल सर्विस और नंबर सेकंड पर है सीलर Marine. आपने जनरल सर्विस पर क्लिक करना है। इसमें जो ब्रांचेज है मैं आपको गाइड कर देता हूँ। इसमें टेक्निकल है, Naval Police है, chef, musician, MT driver, sanitary worker, PT branch और FMT यानी Female Medical Technician भी इसी में आता है। और जो नंबर सेकंड पर है Marine की, Marine में ओनली Marine वाली ही अप्लाई करेंगे, इनकी ब्रांच भी ओनली Marine ही है। तो किसी एक में अप्लाई करके बता देता हूँ, सभी का मेथड सेम ही है। तो चलें स्टार्ट कर लेते हैं। तो मैंने Marine को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद में आपने जो सिलेक्ट करना है वो खुद की ब्रांच का, सॉरी खुद के सेंटर का इंतखाब करना है और आपने ऐसे सेंटर का इंतखाब करना है जो आपके नियरेस्ट हो, यानी आपका जो टेस्ट है अभी वहां पर ही होगा तो आपको वहां पर पहुंचना आसान होना चाहिए। यहां पर आप खुद की टेस्ट डेट का भी इंतखाब कर सकते हो, जो कि ऑप्शनल अगर नहीं ना करते, अगर आप टाइम भी नहीं करते तो वो खुद से आपको दे देगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर क्राइटेरिया है, जो आपने ब्रांच का इंतखाब किया उससे रिलेटेड क्राइटेरिया है। नेक्स्ट यहाँ पर यह आएगा शहीद, नेवल वार्ड, अगर इनमें से आपके कोई अजीज़ और अकारिब हैं तो आप उनका इंतखाब कर दीजिए, नहीं तो नॉट एप्लीकेबल पर क्लिक कर लीजिए। नेक्स्ट में यहाँ पर पर्सनल इंफॉर्मेशन में सबसे पहले अपलोड पिक्चर की ऑप्शन है जो कि ऑप्शनल है, ठीक है। यहाँ पर आपने पिक्चर अपलोड नहीं करनी, चूंकि यहाँ पर आपका बहुत सा टाइम वेस्ट होगा। समटाइम ऐसा भी होता है आप पिक्चर अपलोड करते रहते हो, उसके बाद में खुद का फॉर्म फिल करते हो तो आपका जो आ, पेज है वो सबमिट ही नहीं होता, यानी आप ज़्यादा टाइम इसमें सर्व कर देते हो, कैंडिडेट्स की तादाद ज़्यादा होने की वजह से वेबसाइट अच्छे से वर्क नहीं करती, आपका अप्लाई नहीं हो पाता। तो आपने इसे छोड़ देना, बाद में जब आप स्लिप निकालोगे तो उस पर आपने खुद से चस्पा कर देनी है, ये ऑप्शनल है। यहाँ पर नेक्स्ट में आपने खुद का नेम लिखना है, जो भी आपका नेम है आपने लिख देना है। यहाँ पर आपका सी एन आई सी आएगा, कंप्लीट सी एन आई सी आप लिखते हैं। उसके बाद में आपका फादर नेम आएगा, उसके बाद में यहाँ पर आपके फादर का सी एन आई सी आएगा। जब आप इस तरह से लिखते हो उसके बाद में आपका जेंडर आएगा और यहाँ पर आपकी हाइट आएगी, आपकी हाइट कितनी है। नेक्स्ट यहाँ पर आपका स्टेटस आएगा, आप अनमेरिड हैं। और नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पर, नेक्स्ट आपका रिलीजन आएगा, आप मुस्लिम हैं नॉन मुस्लिम, यहाँ पर आपका प्रोविंस आएगा। नेक्स्ट आपका डोमिसाइल कहाँ के है वो आएगा। उसके बाद में यहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या, आपने कैलेंडर पर क्लिक करना है। सबसे पहले आपने यहाँ पर से ईयर का इंतखाब करना है, जो कि आप थोड़ा ऊपर जाओगे और यहाँ पर आप देखोगे आपका ईयर कौन सा है, 2006 और वहाँ पर जून, और जो भी आपका ईयर बनता है उसका आपने इंतखाब करना है। नेक्स्ट आपका ईमेल एड्रेस आएगा, जो भी आपका ईमेल एड्रेस यहाँ पर आप लिख दो और लिख के जी मेल डॉट कॉम आप डाल दो, ठीक है। उसके बाद में आपका पोस्टल एड्रेस आएगा, जो कि आप गूगल से सर्च करोगे। जैसा कि मैं शेखुपुरा से हूँ तो यहाँ मैं यहाँ पर लिखता हूँ शेखुपुरा पोस्टल एड्रेस, ठीक है, शेखुपुरा पोस्टल कोड, ठीक है। यहाँ पर शेखुपुरा पोस्टल कोड लिखे, देखिए पोस्टल कोड आ गया ना। इस तरह आप खुद का पोस्टल कोड निकालो, यहाँ पर लिखो परमानेंट एड्रेस, आप ऐसा लिखो जहां पर आपको डाक बआसानी मिल सके, ठीक हो गया। उसके बाद में यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आएगा, जो कि 92 पहले से एंटर है, आपने 0 नहीं लिखना, आपने 3 से खुद का नंबर स्टार्ट करना है, जो भी आपका नंबर है आपने लिखते जाना है। नेक्स्ट आपके फादर का मोबाइल नंबर आएगा, जो भी मोबाइल नंबर है आपने लिख देना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन से रिलेटेड डिटेल्स हैं, जो कि 10 ईयर्स तक आपकी क्वालिफिकेशन है। नेक्स्ट यहाँ पर आप खुद की डिग्री का इंतखाब करोगे, मैट्रिक साइंस। नेक्स्ट बोर्ड का इंतखाब करोगे, किस बोर्ड से आपने मैट्रिक की। नेक्स्ट आपके ऑब्टेन परसेंटेज क्या थी वो आप लिखोगे, यहाँ पर आपकी परसेंटेज आएगी। और सबसे लास्ट में आपने अप्लाई वाली ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर कुछ कह रहा है कि आपका मिस हो गया, ये कह रहा है पोस्टल एड्रेस। पोस्टल एड्रेस और परमानेंट एड्रेस उनका डिफरेंट होता है जो कि रेंट पर रहते हैं। अगर आपका एक है तो आप एक ही लिख के दोबारा से ट्राई करो अप्लाई वाली ऑप्शन पर क्लिक करने की। तो वो कह रहा है जी कि प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन स्लिप, वो कह रहा है कि ये आपने डिटेल्स सबमिट की हैं कि आप एग्री करते हो। देखो मैंने जो भी डिटेल्स एंटर की हैं वो सब यहाँ पर आ चुकी हैं। नेक्स्ट यहाँ पर मुझसे छोटा सा पढ़ने को कह रहा है कि आपने क्राइटेरिया अच्छे से देख लेना, ये सर्टिफिकेट है जो कि आपने रीड करने की आपको ज़रूरत नहीं है। आपने I agree पर क्लिक करना है, आपको सबमिट के ऑप्शन मिल जाती है, आपने इस पर क्लिक करना है, थोड़ा सा वेट करना है तो आपकी जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाएगी। ये देखिए मेरी रजिस्ट्रेशन स्लिप भी आ चुकी है, मेरी टेस्ट की तारीख और वक्त भी आ चुकी है, रोल नंबर स्लिप सब कुछ आप देख सकते हो कहाँ क्या लिखा हुआ है।
यहाँ पर यहाँ पर कुछ और भी चीज़ें अभी देखने को आई हैं तो वो भी हम देख लेते हैं कि जब आप टेस्ट देने जाओगे आपने ओरिजिनल सी एन आई सी लेके जाना है या आपका बे फॉर्म है वो आपने साथ लेके जाना, जबकि आपने ये गलती नहीं करनी। बे फॉर्म अभी नहीं चलता, ये वैसे उन्होंने लिख दिया, पता नहीं क्यों लिख दिया। आपने जो आपका स्मार्ट कार्ड है ना वो आपने लेके जाना है और यहाँ पर आपने अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स साथ लेके जाने हैं और साथ में एक सौ रुपया लेके जाना है, एक पासपोर्ट साइज तस्वीर भी लेके, जो कि आपको मैंने कहा था कि वहाँ पर सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है, अभी आप यहाँ पर लगा सकते हो। तो अभी बैक को चलते हैं, कुछ और भी चीज़ें समझने वाली हैं वो भी हम समझ लेते हैं। तो अगर पहली बार में आपकी स्लिप नहीं आती, आप सेकंड टाइम में खुद की स्लिप निकालना चाहते हो तो देखो यहाँ पर ऑप्शन है रजिस्ट्रेशन स्लिप की, आपने इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर खुद का आप सी एन आई सी लिखोगे, जो भी आपका सी एन आई सी, जैसे कि मैंने सी एन आई सी एक वैसे ही ऐड किया था ना सेवन सेवन सेवन, तो देखो अभी यहाँ पर मैं जैसे स्लिप पर क्लिक करता हूँ तो मेरी स्लिप आ जाएगी, ठीक है। वो कह रहे हैं कि आपने इसमें अप्लाई किया, ठीक है। यहाँ पर स्लिप पर क्लिक करता हूँ, डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। देखो मेरी स्लिप मेरे पास आ चुकी है। तो कैंडिडेट्स बिल्कुल ऐसे ही आप खुद का अप्लाई कर सकते हो। आप चाहे टेक्निकल ब्रांचेस में अप्लाई करना चाहते हो, चाहे आप FMT में अप्लाई करना, जिसमें आप अप्लाई करना चाहते हो आपकी मर्जी है और आप ऐसे ही अप्लाई कर सकते हो। मेथड सभी का सेम ही है, एडवर्टाइजमेंट ये है जिससे रिलेटेड मैंने आपको गाइड किया, जो कि तकरीबन हर साल मेथड सेम ही रहता है। तो कैंडिडेट्स ये थी वो ऑल डिटेल्स जो मैं आप कैंडिडेट्स के साथ शेयर करना चाहता था। मज़ीद अपडेट्स के लिए इस चैनल को लाज़मी तौर पर SCRIBE कर लीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।